भारत में खेती बाड़ी के साथ साथ पशुधन पर भी खूब ध्यान दिया जाता है। पशुधन के अधिकतर किसान अतिरिक्त आय के स्रोत के रूप में देखते हैं। पशुधन से गुणवत्तापूर्ण दूध व आर्थिक आय के स्रोत के रूप में देखते हैं। पशुधन से महत्वपूर्ण दूध व आर्थिक लाभ प्राप्त करने हेतु तथा पशुओं को स्वस्थ रखने के लिए पशुपालकों के लिए यह आवश्यक है कि वे अपने पशुओं को रोगों से दूर रखें। पशुओं को अन्य रोगों से रक्षा करने के अलावा उनका संक्रामक रोगों से बचाव भी अति अनिवार्य है। संक्रमण से होने वाले रोग कई प्राणघातक भी होते हैं, इसलिए सही समय पर टिकाकरण ही इसका सही बचाव है। एक पशु से दूसरे पशु को लगने वाली इस बीमारी को आने से रोकने के लिए कई राज्यों में पशुपालन विभाग द्वारा समय समय पर टिकाकरण कार्यक्रम आयोजित किया जाता है, जिसका लाभ उठाकर पशुपालन व्यवसाय को लोग फ़ायदे में ले जाते हैं। टिकाकरण से पशुओं में संक्रमण से होने वाली अनेकों बीमारियों से समय पर रक्षा प्रदान होता है। दोस्तों, संक्रामक गर्भपात आज गाय भैंस में ब्रुसेलोसिस नाम नामक जीवाणु से होने वाली यह बीमारी मनुष्यों को भी लग सकती है। इसका संक्रमण मनुष्यों में दूध व पशु स्राव के द्वारा होता है। यह बीमारी में पशु की प्रजनन क्षमता समाप्त हो जाती है तथा गर्भित पशु का छः से नौ महीने में गर्भपात हो जाता है। इस रोग के कारण पशु स्वस्थ बच्चा पैदा करने में अक्षम हो जाता है। इस रोग से बचाने के लिए चार से आठ महीने तक की केवल मादा पशु को टीका चमड़ी के नीचे लगवाना चाहिए। लंगड़ा बुखार।
अन्य नाम जहरवाद, काला बुखार आदि। यह मुख्यतः गाय भैंस में पाया जाने वाला विषाणु विष जनित रोग है, जिसमें भारी भरकम शरीर वाले पशु के कंधे या पुट्ठे की मांसपेशियों में गैस भरी सूजन होती है, जिसके कारण पशु लंगड़ाने लगता है। गियस भरी सूजन वाली जगह को दबाने पर चरचराहट की आवाज़ आती है। तेज बुखार तथा सेप्टिसीमिया से अस्फू की पशु की मौत हो जाती है। यह ओर्ग गोवंश के पशु में अधिक होता है, लेकिन यह छूत का रोग नहीं है। रोग का विशिष्ट कारण क्लोस्ट्रीडियम क्लोस्ट्रीडियम सेवियाई नामक जीवाणु है। लंगड़ा बुखार सामान्यतः कम आयु के गोवंशीय पशुओं का रोग है। वर्षा ऋतु में इस रोग का प्रकोप अधिक होता है तथा इसमें मृत्यु दर बहुत अधिक होती है। इस रोग से बचाव के लिए साल में एक बार बरसात से पहले छोटे व बड़े पशुओं को चमड़ी के नीचे टीका अवश्य लगवाएँ। उप, उपरोक्त सभी संक्रामक रोग बरसात के दिनों में अधिक फैलते हैं, इसलिए फार्मर और किसान भाइयों को सलाह है अपने पशुओं में टिकाकरण मानसून आने से पहले अवश्य करा लें। दोस्तों, संक्रामक गर्भपात के बाद है आगे जो है खुरपका मुंहपका रोग। यह मुख्यतः गाय, भैंस, बकरी, भेड़ एवं सूकर जाति के पशुओं में होने वाला विषाणु जनित अत्यंत संक्रामक, छूतदार एवं अतिव्यापी रोग होता है। छोटी उम्र के पशुओं में यह रोग जानलेवा भी हो सकता है। संकर नस्ल के पशुओं में यह रोग अत्यंत तीव्रता से फैलता है। इस रोग का फैलाव पशुपालन को अत्यधिक हानि पहुंचाता है। इस रोग से प्रभावित पशुओं में बुखार होने के बाद उसके मुंह एवं जीभ पर छाले पड़ जाते हैं, जिसके कारण पशुओं के मुंह से लार टपकता है और चारा आदि खाना बंद कर देता है। इस रोग में पशु की मृत्यु तो नहीं होती है, परंतु दूध उत्पादन व पशु स्वास्थ्य पर बुरा असर होता है। इस रोग के रोकथाम के लिए वर्ष में दो बार या एक बार टीका लगवाना ज़रूरी होता है, जो चमड़ी के नीचे मांसपेशियों में लगाया जाता है। गलघोटू, अन्य नाम घुड़का, नाविक बुखार, घोटुआ, गलघोटू, गरगति आदि। गलघोटू हेमोरेजिक सेप्टिसीमिया है। पश्चुरेला नामक विषाणु से फैलने वाला एक प्राणघातक संक्रमण रोग है। हालांकि यह रोग प्रायः सभी पशु प्रजातियों में होता है, परंतु इसका अत्यधिक प्रकोप गोवंश व भैंस वंश के पशुओं में ज़्यादा होता है। इसके अलावा यह कभी-कभी ऊँट एवं बकरी में भी देखा जाता है। एक बार लक्षण प्रकट हो जाने पर लगभग 80 से 90 परसेंट पशुओं की मृत्यु हो जाती है। मौसम में परिवर्तन और थकान से उत्पन्न तनाव के कारण पशुओं की प्रतिरोधात्मक क्षमता में कमी आने से इस रोग का प्रकोप तथा प्रसारण बढ़ जाती है। गर्मी एवं वर्षा ऋतु वाले वातावरण में होने वाली अधिक नमी के समय पशु इस रोग से ज़्यादा प्रभावित होते हैं। इस रोग का बुखार 104 से 107 डिग्री फ़ारेनहाइट तक चला जाता है तथा निमोनिया होने के कारण पशु को सांस लेने में परेशानी होती है। इस रोग के प्रकोप से पशु के गले में सूजन हो जाता है और उसका सांस भी बंद हो जाता है तथा 24 घंटे के अंदर पशु की मृत्यु हो जाती है। इस रोग से बचाव के लिए पशुओं को वर्ष में दो बार टीका अप्रैल, मई या अक्टूबर, नवंबर के महीने में ज़रूर लगवाना चाहिए, जो चमड़ी के नीचे लगता है। दोस्तों, आगे जो है ध्यान देने वाला है कि बीमारी, टीका, डोज व टीकाकरण। खुरपका मुंहपका रोग का टीका है टेट्राबालेंट। टेट्राबालेंट खुरपका मुंहपका रोग का टीका है। डोज है दस मिली चमड़ी के नीचे तीन माह या उससे ज़्यादा के पशु में लगाना है। गलघोटू है, एलम टीका का नाम है, जो लगता है पाँच मिली चमड़ी के नीचे छः माह के अंतराल पर लगाना है दो बार साल में। संक्रामक गर्भपात कोटन कोटन नाइनटीन स्ट्रेन पाँच मिली चमड़ी के नीचे लगाना है छः से आठ माह के उम्र के बाद। ये पूरा जीवन काल में एक बार ही लगता है। कोर्टन नाइनटीन स्ट्रेन संक्रामक गर्भपात की टीका ये है। लंगड़ी बुखार एलम है टीका का नाम। पाँच मिली चमड़ी के नीचे छः माह के अंतराल में लगाना है। दोस्तों, जो ये टीका है, ये बहुत ही जो बताया हुआ जानकारी है, बहुत ही उपयोगी है। कृपया हमने अपने पशुओं में टीकाकरण के महत्व के भाग वन में पढ़ा है कि टीकाकरण पशुओं को किस तरह से स्वस्थ रखने में मदद करता है। इस बार आइए हम जानते हैं कि किस रोग के लिए कब टीकाकरण करवाना चाहिए। खुरहा रोग, खुरपका मुंहपका रोग, इस रोग में आइल एडजुवेंट आइल एडजुवेंट टीका दिया जाता है, एडजुवेंट टीका लगाया जाता है। पशुओं में प्रथम टीका एक माह तथा दूसरा टीका छः माह की उम्र पर दिया जाता है। इसके बाद प्रति वर्ष टीकाकरण कराना चाहिए। टीके की टीके की मात्रा दो मिली प्रति पशु चमड़ी के नीचे मार्च, अप्रैल या सितंबर, अक्टूबर के महीने में लगवाना चाहिए। गलघोटू बरसात के मौसम में पाए जाने वाला यह प्रमुख रोग है, जो एक जीवाणु द्वारा जनित रोग है। इससे बचाव के लिए वर्षा ऋतु से पहले शुरुआत में टीकाकरण करवाना चाहिए। पशुओं में प्रथम टीका छः माह की उम्र और इसके बाद प्रति वर्ष दिया जाता है। टीके की मात्रा दो मिली प्रति पशु चमड़ी के नीचे देना चाहिए। भेड़ तथा बकरियों में एक मिली प्रति पशु चमड़ी के नीचे देना चाहिए। लंगड़ी बुखार, इस रोग में पॉलीवेलेंट टीका दिया जाता है। इस रोग में पॉलीवेलेंट टीका दिया जाता है। गोवंशीय तथा भैंस वंशीय गाय एवं भैंस पालने वाले पशुओं में प्रथम टीका छः माह की उम्र और इसके बाद प्रति वर्ष दिया जाता है। टीके की मात्रा पाँच मिली प्रति पशु चमड़ी के नीचे मानसून से पहले देना चाहिए।
ब्रूसिलोसिस पशुओं में गर्भाधान के तीसरे चरण में गर्भपात होने का यह प्रमुख कारण है। मादा बछड़ों में इस रोग का केवल प्रथम टीका चार से छः महीने की उम्र में दो मिली देना चाहिए। ध्यान दें, गाभिन पशु को यह टीका न दे। थाइलेरियोसिस गोवंशीय तथा भैंसवंशीय पशुओं में इसका प्रथम टीका तीन महीने या इसके ऊपर की उम्र में करते हैं। पुनः टीकाकरण में तीन मिली मात्रा चमड़ी के नीचे देना चाहिए। इसकी प्रतिरोधक शक्ति तीन महीने तक रहती है। नोट, कोई भी टीकाकरण पशु डॉक्टर की देख रेख में ही करें। यदि आपको यह जानकारी में कुछ बेनिफिट या अच्छा लग रहा हो तो उसका सार्थक उपयोग करें। टीकाकरण का महत्व, टीकाकरण के द्वारा विश्व में करोड़ों जानवरों के जीवन में विभिन्न संक्रामक रोगों से बचाव किया गया है। इस तरह पशुपालकों का यह उत्तरदायित्व तथा कर्तव्य बनता है कि वह अपने पशुओं का उचित टीकाकरण पशु चिकित्सक की सलाह पर शुरुआत में ही कराएँ तथा प्रतिवर्ष पुनः टीकाकरण करवाएँ। यह देखा गया है कई रोगों के लक्षण पशुओं में नहीं दिखते, लेकिन वातावरण में उनके पाए जाने के कारण टीकाकरण की सलाह दी जाती है। वर्तमान समय में हम जूनोटिक रोगों, वह रोग जो पशुओं से मनुष्यों में तथा मनुष्यों से जानवरों में फैलते हैं, की गंभीरता को अनदेखी नहीं कर सकते, जैसे रेबीज, एंथ्रेक्स, ब्रुसलेसिस, गाय का चेचक, क्षय रोग इत्यादि। इसलिए पशुओं में टीकाकरण से संक्रामक तथा खतरनाक जूनोटिक रोगों से बचाव संभव है। टीका शक्ति के शरीर के प्रतिरोधक तंत्र को उत्तेजित करता है, जिसके फलस्वरूप एंटीबॉडी का निर्माण होता है। यह एंटीबॉडी शरीर तथा वातावरण में अति स्थिति, उपस्थिति सूक्ष्म जीवों से लड़ने की शक्ति प्रदान करता है। टीकाकरण किए गए पशुओं में अगर वही रोगाणु पुनः आक्रमण करता है तो शरीर में उपस्थित उस रोगाणु विशेष विरुद्ध में बना एंटीबॉडीज प्रतिपिंड उसे विनाश कर उसे रोग होने से बचाती है। टीके शरीर में एक जटिल तरीके से काम करते हैं, अतः यह सलाह दी जाती है कि केवल स्वस्थ पशुओं को ही टीके लगाएँ जाएँ। अस्वस्थ या बीमार पशुओं को टीके नहीं लगाना चाहिए। साथ ही पशुपालकों को टीके के बनने की तिथि व नष्ट होने की तिथि पर ध्यान देना चाहिए। टीकाकरण रोगों से बचाव की शर्तें। टीकाकरण कार्यक्रम का उद्देश्य पशुओं में विभिन्न रोगों से बचाव द्वारा पशु तथा जन स्वास्थ्य को बढ़ावा देना है। टीकाकरण के द्वारा पशुओं के शरीर में किसी रोग विशेषज्ञ के प्रति एक निश्चित मात्रा में प्रतिरोधक क्षमता एंटीबॉडी विकसित होती है, जो पशुओं के जो पशुओं के उस रोग विशेष से बचाती है। विविध प्रजाति के पशुओं में विभिन्न प्रकार की टीके तथा टीका कार्यक्रम की ज़रूरत पड़ती है। पुनः टीकाकरण या बूस्टर का उद्देश्य शरीर में उचित मात्रा में प्रतिरोधक क्षमता लगातार बनाए रखना तथा उसके प्रतिकूल प्रभाव को कम करना है। प्रत्येक बीमारी का टीका अलग होता है तथा एक बीमारी का टीका केवल उसी बीमारी से प्रतिरक्षा प्रदान करता है। बीमारी फैलने से रोकने के लिए जिस गाँव क्षेत्र अथवा समूह में रोग हो, उसके चारों तरफ़ के स्वस्थ पशुओं को टीके लगाकर प्रति प्रतिरक्षित क्षेत्र उत्पन्न कर देना चाहिए। कुछ जीवाणुओं एवं विषाणुओं द्वारा उत्पन्न बीमारियों से बचाव के प्रति सीरम भी उपलब्ध है। इसमें प्रतिरक्षा एंटीबॉडीज होते हैं, जो कि बीमारी से विषाणु अथवा जीवाणुओं द्वारा उत्पन्न विष के प्रभाव को समाप्त कर देते हैं। जैसे टिटनेस के लिए उपलब्ध प्रतिसीरम वर्तमान समय में आर्थिक।
लाभ किसानों का एक प्रमुख लक्ष्य है तथा इसमें पशुओं का स्वास्थ्य का महत्वपूर्ण स्थान है, क्योंकि प्रति वर्ष हजारों दुधारू पशु खतरनाक बीमारियों जैसे गलघोटू, लंगड़िया, खुरपका मुँहपका के संक्रमण के कारण मारे जाते हैं, जिसके पशुपालकों को आर्थिक क्षति का नुकसान उठाना पड़ता है। एक प्रचलित लोक लोकोक्ति है, रोकथाम उपचार से बेहतर है। पशुओं में पूर्णतः सत्य है तथा यह आर्थिक तथा नीति शास्त्र दोनों में लागू होता है। वास्तव में बहुत से विषाणु जनित रोग लाइलाज हैं तथा इनका एक ही विकल्प इनकी रोकथाम है, जो टिकाकरण द्वारा संभव होता है। दोस्तों, पशुओं में विभिन्न रोगों से बचाव के लिए टिकाकरण उचित समय पर, उचित मात्रा में, उचित उचित जगह पर, उचित मार्ग से तथा उचित टीकों के प्रयोग द्वारा ही संभव है। टिकाकरण वह विधि है जिसमें कमज़ोर या मृत प्राय मृत रोगाणुओं को शरीर में दोबारा जीवित कर देता है। तो दोस्तों, टीकाकरण आप सभी अपने पशुओं में अवश्य करवाएँ, जिससे आने वाली खतरों को आप रोक सकते हैं। जब आपका पशु सुरक्षित रहेगा तो आपका बिजनेस भी आगे बढ़ेगा, आपके गायें अच्छी रहेगी तो आपका जो दूध का उत्पादन भी लगातार अच्छा रहेगा और रोग आने से पहले ही रोगों को रोकना बहुत ही आवश्यक है। और इन सब में पशुपालन को बस एक सारणी या चार्ट बनाकर कौन सी गाय या भैंस को कब टीका लगाए हैं और इसका कब ड्यू है नेक्स्ट लगाने का, वो ध्यान रखें। बहुत बहुत धन्यवाद। Vaishnavi organic dairy farm, धन्यवाद।